नाउ गाइस ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ओके, तो सबसे पहले आप ये देखिए कि ये सी डब्ल्यू एच का ग्रुप है और एक एल्कीन है, है ना, डबल बॉन्ड है, और इसकी आई टू और N A H C O three के साथ reaction करें और सेकंड स्टेप में पिरिडीन के साथ हीट किया। ओके, सो अब देखिए एक चीज पहले आपको मैं बताता हूँ कि जो आर सी डब्ल्यू एच है ये थोड़ा बेसिक्स वाली चीज होती है। जब आप इसको N A H C O three के साथ reaction कराते हो, ठीक है, तो it will convert it into R C double O R C O double O N A, ठीक है, ये N H two C O three. Okay, समझ में आया? और सिमिलरली एक चीज और याद रखें, अगर इसकी reaction आप फिनोल के साथ भी करते हो तो यानी OH है, अगर इसकी भी आप N A H C O three के साथ करते हो, ठीक है, तो जैसे अगेन ये H है, ये क्या हो जाएगा, H निकाल लेगा तो ओ एन ए, ठीक है, H two C O three. तो ये चीजें याद रखिए। खैर ये याद रहा आपको। अब क्या होगा इसका मतलब, जब आप इसकी reaction कराते हो OH और N A H C O three से सबसे पहले, तो ये क्या करता है, सबसे पहले तो जो ये OH का O है ये O की खींच लिया। अब Na लिखा जाएगा, मैं Na लिख नहीं रहा हूं फिलहाल के लिए, ठीक है, ताकि कंफ्यूजन ना हो आपको। अब दूसरा पार्ट है I2 वाला। I2, इसमें I2 की reaction कराएं। अब I2 को समझने के लिए आप सबसे पहले इस एग्जाम्पल को समझें। देखिए फॉर एग्जाम्पल गाइज आपकी reaction ये है। ओके, अब मैं इसकी I2 के साथ reaction करा रहा हूं। ओके, एल्कीन है और I2 की है, आपको पता होगा। तो अब क्या होता है कि, अ, बेसिकली, अ, अब देखिए ये जो अटैक करता है ना डबल बॉन्ड इस पे, तो कुछ इस तरह करता है कि, अ, जैसे आई है, आई टू और आई टू है ना, इसकी तरफ थोड़ा सा स्क्रॉल कर, आ, आने, आगे जाने की कोशिश कर रहा है। कैसे? ये कह रहा है कि भैया लो, ऐसे ऐसे जा रहा है इसकी तरफ। इसके पास जाने की वजह से ये इसका कुछ, आ, ये ऐसे ट्राइमर बन जाता है। कैसे देखिए, ये आई, ठीक है, समझ में आपको कैसे? अब ये होता है, देखिए ये भी क्या है, डबल बॉन्ड है और ये आई इसके चिपका लेता है और ये बॉन्ड एक तरह से ब्रेक हो जाता है, ठीक है। अब क्या होगा, ये तो आई हो गया, ठीक है। अब दूसरा जो आई नेगेटिव हो गया वो इसमें से मोर स्टेबल पोजीशन पे अटैक करता है, ये बॉन्ड ब्रेक हो जाता है। ये याद रखिएगा गाइस, पता होगा आपको। तो आई एंड दिस आई, इस तरह से हो गया। समझ रहे हैं आप गाइस किस तरह से कह रहा हूँ? कुल मिला के ये समझे, आ, ये बॉन्ड इस पे अटैक किया और दूसरा ने जोड़ दिया, ठीक है, दो इस तरह से प्रोसेस जुड़ती है। तो सिमिलरली अगर आप अब इस पे देखोगे तो ये डबल बॉन्ड है यहाँ पे, ठीक है। अब ये आई टू पे reaction करता है, अटैक करता है आई टू पे, तो ये क्या करेगा, इसमें एक ऐसे ही ट्राइमर टाइप बना देगा कुछ, और ये तो ओ नेगेटिव है ही यहाँ पे, एंड दिस आई मैं अंदर लिख देता हूँ थोड़ा सा ताकि ओके, ये बहुत कॉमन reaction है गाइस, कोई ऐसी टेंशन लेने की आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। सो now what happens कि जो ये डबल बॉन्ड है ये नेगेटिव है, it will attack here, और ये जो बॉन्ड है ये ब्रेक हो जाता है, आई इधर जुड़ जाता है। तो जो आपका कंपाउंड बनता है इधर वो कुछ इस तरह का बन जाएगा कि आई तो इधर जुड़ गया, ठीक है गाइज, और ये हो गया आपका इधर, ये हो गया आपका इधर ओ, ये C double bond O. I hope guys आपको अब तक समझ में आया, ठीक है। सो जो ये वाला प्रोडक्ट है ये तो बना इस पूरे फर्स्ट स्टेप में। I hope guys आपको अब तक समझ में आ रही होगी, बहुत ही मैं धीरे धीरे चलाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो अब इसकी आपकी पिरिडीन के साथ reaction कराई एनी हीट। Now guys एक बात ध्यान रखें, pyridine here behaves like a base. अब क्या होगा, यहाँ पे एक जो H है उसको, अब देखिए गाइज आपको सोच रहा हूँ कि मुझे कहाँ से समझ में आ रही है चीज़ें, कहाँ से आ रही है, ये थोड़ी प्रैक्टिस से ही हो जाता है और कुल मिला के आपको ऑप्शन पे आना ही है। पिरिडीन का कुछ तो करोगे ना यार, ठीक है। पिरिडीन क्या करता है, ये H लेगा, ठीक है, ये दो इलेक्ट्रॉन्स हैं यहाँ डालेगा और ये बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। तो कुल मिला के जो आपका फाइनल कंपाउंड बन जाता है वो यहाँ पे एक डबल बॉन्ड के साथ ये वाला, समझ में आया गाइस आपको, राइट। सो इसमें जो आपका करेक्ट आंसर आ जाता है is option number C, ठीक है, समझ में आया। Now pyridine और H कैसे लिया, क्या फाइनल प्रोडक्ट बनता है, आपको एक छोटा सा चीज बता देता हूं। देखिए पिरिडीन जो है उसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है, आपको पता ही होना चाहिए, ये वाला एन होता है इसमें, ठीक है। अब क्या होता है, फॉर एग्जांपल कोई एसिड के साथ reaction कराओ, ठीक है, तो ये क्या दे देता है, इधर जो एसिडिक H है ये खींच लेता है अपनी तरफ, पिरिडीनियम बना देता है, P Y R I D I N I U M, ठीक है। और ये वाला जो आपका है इस तरह से आपका एसिडिक एच ले लेता है with positive charge and C L negative यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से इसने जो आपकी पिछली reaction थी यहाँ पे एच ले लिया, और यहाँ पे क्योंकि डबल बॉन्ड थे, ये दो इलेक्ट्रॉन थे, वो यहाँ ऐसे एडजस्ट हो जाते हैं। सो I hope guys आपको ये जो चीज़ें हैं जो मैं समझा रहा हूँ ये समझ में आई होगी। और इसमें जो फिलहाल आपका जो करेक्ट आंसर है वो क्या हो गया, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है।